नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A zero के इक्वल है तो A ratio B ratio C का मान ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ पे जो A square plus B square plus C square दिया हुआ है, ये जो नेगेटिव टर्म है उसको राइट हैंड साइड में लेके जाओ तो किसके इक्वल आ जाएगा, A B plus B C plus C A, ठीक है। तो A square plus B square plus के सी स्क्वेयर की वैल्यू क्या आएगी, ये वाली, ठीक है। अब अगर मैं ए बी और सी की कौन सी वैल्यू रखूं जिससे लेफ्ट हैंड साइड और right hand side both side equal हो जाए, ठीक है ना। ये हिट एंड ट्रायल मेथड का जो क्वेश्चन है, हिट एंड ट्रायल मेथड में क्या होता है, हमें अज्यूम वैल्यू रखनी होती है जिससे लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों बराबर हो जाएं। जनरली ये नंबर क्या होते हैं, माइनस का one, zero, one, two, three and half, ठीक है ना। <clears throat> लगभग सभी नंबर जो क्वेश्चन है हिट एंड ट्रायल के इन्हीं में से सोल्व हो जाते हैं, ठीक है ना। तो अगर मैं ज़ीरो रखूं, तीनों की वैल्यू ज़ीरो रख रहा हूं तो सेटिस्फाई करता है, ठीक है। लेकिन दिक्कत क्या है फिर यहाँ ज़ीरो मल्टीप्लाई ज़ीरो, ठीक है ना, वो सही नहीं है। वन रखते हैं तब ज़्यादा बेटर रहेगा। वन रखता हूँ तो वन का स्क्वायर वन, वन का स्क्वायर वन, वन का स्क्वायर वन, और यहाँ पे one into one one, one into one one, one into one one, तो लेफ्ट हैंड साइड में भी थ्री आ जाएगा और राइट हैंड साइड में भी थ्री, यानी ए इक्वल है बी के इक्वल है सी के, तो कितनी वैल्यू आ जाएगी, ये मैंने वन एज्यूम कर ली, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पे रखता हूँ वन का स्क्वायर वन, फिर वन, फिर वन, राइट हैंड साइड में one into one one, one one, यानी थ्री इक्वल है थ्री के। तो जैसे ही वैल्यू मैंने तीनों की एक रखी तो इक्वेशन सेटिस्फाई हो गई, ठीक है। अब मेरे से पूछा गया है तीनों का रेशो बताइए। अब ratio A ratio B ratio C, A की वैल्यू क्या है वन, बी की वैल्यू क्या है वन और सी की वैल्यू क्या है वन, तो रेशो क्या आ जाएगा वन वन वन। तो option D is the right answer.